पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। ए दैनिक गति के कारण, बी वार्षिक गति के कारण, सी छमाही गति के कारण, डी तिमाही गति के कारण। आंसर ए दैनिक गति के कारण। सबसे बड़ा ग्रह है? ए बृहस्पति, बी पृथ्वी, सी यूरेनस, डी शुक्र। आंसर ए बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह है? ए मंगल, बी शनि, सी बुध, D Neptune. Answer C बुध। अगुल्हास धारा किस महासागर में बनती है? ए प्रशांत महासागर में, बी हिंद महासागर में, सी आर्कटिक महासागर में, डी अन्य। आंसर बी हिंद महासागर में। पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? ए तांबा और जस्ता, बी निकेल और तांबा, सी लोहा और जस्ता, डी लोहा और निकेल। आंसर डी लोहा और निकेल। मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? ए फ्रांस, बी रूसी संघ, सी कनाडा, डी संयुक्त राज्य अमेरिका। आंसर बी रूसी संघ। निम्नांकित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? A Brazil, B Bharat, C America, D चीन। आंसर सी अमेरिका। इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? A Osaka, B Tokyo, C Nagasaki, D Yokohama. Answer A Osaka.
भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? A Jawaharlal Nehru, B Rabindranath Tagore, C Bal Gangadhar Tilak, D Vyomesh Chandra Banerjee. Answer C Bal Gangadhar Tilak. एक हजार आठ सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? A Lord Canning, B Neil Armstrong, C John Mathai, D अन्य। Answer A Lord Canning. Bharat भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? ए अशासकीय संस्था, बी आर्य समाज ने, सी ब्राह्म समाज ने, डी अन्य। आंसर बी आर्य समाज ने। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है। ए नर्मदा, बी सिंधु नदी, C Kosi, D Godavari. Answer A Narmada. Investor protection fund, investor protection fund किस संस्था ने स्थापित किया है? ए पूंजी मुद्दे ने, बी डीएलएफ ने, सी सेबी एसईबीआई ने, डी अन्य। आंसर सी सेबी एसईबीआई ने। कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? ए केरल राज्य में, बी कर्नाटक राज्य में, सी तमिलनाडु राज्य में, डी त्रिपुरा राज्य में। आंसर बी कर्नाटक राज्य में। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? ए कावेरी नदी, बी गंडक नदी, सी दामोदर नदी पर, डी यमुना नदी। आंसर सी दामोदर नदी पर। भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र एटॉमिक प्लांट कौन सा है? ए तारापुर परमाणु संयंत्र, बी कैटेनोम परमाणु संयंत्र, सी कुडनकुलम परमाणु संयंत्र, डी अन्य। आंसर ए तारापुर परमाणु संयंत्र। United Kingdom United Kingdom U dot K में शामिल है।
ए इंग्लैंड तथा उत्तरी आयरलैंड, बी उत्तरी आयरलैंड तथा वेल्स, सी स्कॉटलैंड तथा वेल्स, डी ए और डी। आंसर डी ए और डी। आगरा शहर को किसने बसाया? A Sikandar Lodi, B Akbar, C Bahlol Lodi, D Shahjahan. Answer A Sikandar Lodi. राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णित शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ से लिए गए हैं? ए पुराण, बी जातक, C Mundakopanishad, D Mahabharat. Answer C Mundakopanishad. Ashoka के शिलालेखों की लिपि क्या है? A Gurmukhi, B Brahui, C Devanagari, D hieroglyphics. Answer B Brahui. Bihu निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय उत्सव है? A Assam, B Orissa, C Bihar, D Bengal. Answer A Assam. Vivekananda rock memorial कहाँ स्थित है? A Andaman Nicobar, B Lakshadweep, C Kerala, D Tamil Nadu. Answer D Tamil Nadu. Mahatma Gandhi को राष्ट्रपिता के रूप में उल्लेख सबसे पहले किसने किया था? A Subhash Chandra Bose, B Jawaharlal Nehru, C Vallabhbhai Patel, C D इनमें से कोई नहीं। आंसर ए सुभाष चंद्र बोस। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? ए नई दिल्ली में, बी लंदन में, सी बंबई में, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी लंदन में। देश का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? A Sardar Patel, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi, D Lokmanya Tilak. Answer A Sardar Patel.
Mahatma Gandhi ji को अधनंगा फकीर किसने कहा? A Hitler, B Jinnah, C Churchill, D Mountbatten. Answer C Churchill. Mahatma Gandhi निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित थे? A Bernard Shaw, B Leo Tolstoy, C Karl Marx, D इनमें से कोई नहीं। Answer B Leo Tolstoy. Mahatma Gandhi का जन्म हुआ था ए एक हजार आठ सौ उनसठ, बी एक हजार आठ सौ उनहत्तर, सी एक हजार आठ सौ उनासी, डी एक हजार आठ सौ नवासी। आंसर बी एक हजार आठ सौ उनहत्तर। पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे A Ranjit Singh, B Guru Gobind Singh, C Guru Nanak, D Lala Lajpat Rai. Answer D Lala Lajpat Rai. निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? A Subarnarekha, B Son, C Gandak, D Kosi. Answer A Subarnarekha. किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? A Manipur, B Nagaland, C Assam, D Arunachal Pradesh. Answer D Arunachal Pradesh. कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है? ए दस, बी पाँच, सी तीन, डी पच्चीस। आंसर ए दस। काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है ए उड़ीसा में, बी महाराष्ट्र में, सी असम में, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर सी असम में। ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है ए तमिलनाडु, बी बाढ़ नियंत्रण, सी दूध का आयात, डी डेयरी विकास। आंसर डी डेयरी विकास।
धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? ए सख्त मिट्टी, बी काली मिट्टी, सी दोमट मिट्टी, डी लाल मिट्टी। आंसर सी दोमट मिट्टी। कौन से भारतीय शहर हेवी इलेक्ट्रिकल से संबंधित है? A Nagpur, B Raipur, C Bhopal, D Lucknow. Answer C Bhopal. Bharat में हरित क्रांति का श्रेय जिस सुविख्यात कृषि औद्योगिकी विज्ञ को जाता है उसका नाम है? A R Venkataraman, B Sitakant Mahapatra, C doctor Verghese Kurien, D Jayant Narlikar. Answer C doctor Verghese Kurien. Rana Pratap Sagar संबंधित है? ए सौर ऊर्जा से, बी सिंचाई से, सी नाभिकीय ऊर्जा से, डी जल विद्युत से। आंसर डी जल विद्युत से। पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी किस तिथि को होती है? ए 22 जुलाई 1947 को, बी 30 जनवरी, सी 4 जुलाई, डी 21 सितंबर। आंसर सी 4 जुलाई। भारत के राजचिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? ए ईश उपनिषद, बी मुंडक उपनिषद, सी कठ उपनिषद, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी मुंडक उपनिषद। गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? A Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda, D Atharvaveda. Answer A Rigveda. Hindi किस लिपि में लिखी जाती है? A Persian, B Roman, C Devanagari, D Pali. Answer C Devanagari. Brahui लिपि को किसने स्पष्ट किया? A James Prinsep, B John Marshall, C John Eckfleet, D इनमें से कोई नहीं। Answer A James Prinsep.
राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जा रहा है? ए 21 जनवरी, बी 21 मार्च, सी 28 फरवरी, डी 23 मार्च। आंसर सी 28 फरवरी। राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 29 मार्च, बी 29 अगस्त, सी 20 सितंबर, डी 2 दिसंबर। आंसर बी 29 अगस्त। कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 12 अगस्त, बी 13 सितंबर, सी 2 दिसंबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर सी 2 दिसंबर। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 14 फरवरी, बी 24 फरवरी, सी 18 फरवरी, डी 21 फरवरी। आंसर बी 24 फरवरी। हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए 26 अगस्त, बी 15 फरवरी, सी 14 सितंबर, डी 18 दिसंबर। आंसर सी 14 सितंबर। शिक्षक दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 16 मार्च, बी 9 अगस्त, सी 5 सितंबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर सी 5 सितंबर। किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 23 दिसंबर, बी 28 फरवरी, सी 14 मार्च, डी 5 अगस्त। आंसर ए 23 दिसंबर। चिकित्सक दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए 1 अप्रैल, बी 1 मई, सी 1 जुलाई, डी 1 जून। आंसर सी 1 जुलाई। नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए 7 अगस्त, बी 16 सितंबर, सी 4 दिसंबर, डी 8 फरवरी। आंसर सी 4 दिसंबर।
राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए दो जून, बी चौदह जुलाई, सी दो अक्टूबर, डी उन्नीस नवंबर। आंसर डी उन्नीस नवंबर। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए ग्यारह मई, बी ग्यारह फरवरी, सी ग्यारह अप्रैल, डी ग्यारह जुलाई। आंसर ए ग्यारह मई। सेना दिवस किस दिन मनाया जा रहा है? ए चार सितंबर, बी सात दिसंबर, सी छब्बीस फरवरी, डी पंद्रह जनवरी। आंसर डी पंद्रह जनवरी। राष्ट्रीय विधि दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए छब्बीस अक्टूबर, बी छब्बीस नवंबर, सी छब्बीस दिसंबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी छब्बीस नवंबर। मलेरिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए चौदह फरवरी, बी इक्कीस मार्च, सी पच्चीस अगस्त, डी सत्रह सितंबर। आंसर सी पच्चीस अगस्त। शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए तीस जनवरी, बी तेरह फरवरी, सी पंद्रह मार्च, डी बाईस अगस्त। आंसर ए तीस जनवरी। संचयिका दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए ग्यारह अगस्त, बी पंद्रह सितंबर, सी बारह दिसंबर, डी आठ फरवरी। आंसर बी पंद्रह सितंबर। सामाजिक अधिकारिता स्मृति दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए उनतीस जनवरी, बी अठारह फरवरी, सी इक्कीस अगस्त, डी बीस मार्च। आंसर डी बीस मार्च। आतंकवाद विरोध दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए बारह मई, बी चौबीस मई, सी इक्कीस मई, डी अट्ठाईस मई। आंसर सी इक्कीस मई।
सशस्त्र सेना झंडा दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए सात सितंबर, बी सात दिसंबर, सी सात फरवरी, डी सात अप्रैल। आंसर बी सात दिसंबर। पुलिस स्मृति दिवस किस दिन मनाया जाना है? ए आठ अक्टूबर, बी पंद्रह अक्टूबर, सी उन्नीस अक्टूबर, डी इक्कीस अक्टूबर। आंसर डी इक्कीस अक्टूबर। इकतीस मई किस रूप में मनाया जाना है? A Father's Day, B anti tobacco day, C teachers day, D mother's day. Answer B anti tobacco day. इक्कीस जनवरी को निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? A Subhash Chandra Bose, B Guru Gobind Singh, C Rabindranath Tagore, D Chandrashekhar Azad. Answer B Guru Gobind Singh. प्रतिवर्ष किसकी स्मृति में तेरह फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है? ए इंदिरा गांधी की, बी लक्ष्मीबाई की, सी सरोजिनी नायडू की, डी कमल नेहरू की। आंसर सी सरोजिनी नायडू की। पाँच सितंबर किस रूप में मनाया जाता है? ए श्रमिक दिवस, बी महिला दिवस, सी बाल दिवस, डी शिक्षक दिवस। आंसर डी शिक्षक दिवस। राजीव गांधी का जन्म दिवस 20 अगस्त किस रूप में मनाया जाता है? ए संकल्प दिवस, बी राष्ट्रीय एकता दिवस, सी आतंकवाद विरोध दिवस, डी राष्ट्रीय सद्भावना दिवस। आंसर डी राष्ट्रीय सद्भावना दिवस। बाल दिवस कब मनाया जाता है? ए चौदह जुलाई, बी चौदह अक्टूबर, सी चौदह नवंबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर सी चौदह नवंबर। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाना है? ए नौ जनवरी, बी एक फरवरी, सी बारह मार्च, डी पंद्रह अगस्त। आंसर ए नौ जनवरी।
राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ए 21 जनवरी, बी 13 जनवरी, सी 12 जनवरी, डी 15 जनवरी। आंसर सी 12 जनवरी। राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? ए 12 अक्टूबर, बी 12 नवंबर, सी 18 दिसंबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी 12 नवंबर। बाल दिवस किस महापुरुष की जयंती के रूप में मनाया जाता है? A Mahatma Gandhi, B Subhash Chandra Bose, C Lal Bahadur Shastri, D Pandit Jawaharlal Nehru. Answer D Pandit Jawaharlal Nehru. देश के प्रथम उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म दिवस किस रूप में मनाया जाता है? ए शिक्षक दिवस, बी बाल दिवस, सी विधि दिवस, डी डॉक्टर दिवस। आंसर ए शिक्षक दिवस। बीटिंग द रिट्रीट का संबंध किससे है? ए मजदूर दिवस, बी गणतंत्र दिवस, सी महिला दिवस, डी शहीद दिवस। आंसर बी गणतंत्र दिवस। निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस डॉक्टर दिवस के रूप में मनाया जाता है? A doctor Vidhan Chandra Rai, B doctor Zakir Hussain, C doctor S Radhakrishnan, D इनमें से कोई नहीं। Answer A doctor Vidhan Chandra Rai. किस महापुरुष की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? A Mahatma Gandhi, B Sardar Bhagat Singh, C Chandrashekhar Azad, D Swami Vivekananda. Answer D Swami Vivekananda. किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी का जन्म दिवस राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? A Roop Singh, B Jaipal, C major Dhyanchand, D इनमें से कोई नहीं। आंसर सी मेजर ध्यानचंद। विश्व में डाकघरों का सबसे बड़ा जाल किस देश में पाया जाता है? ए चीन, बी सन रा, C Bharat, D Indonesia. Answer C Bharat.
भारत में डाकघरों की संख्या लगभग है। ए एक दशमलव दो लाख, बी एक दशमलव पाँच लाख, सी एक दशमलव सात लाख, डी एक दशमलव नौ लाख। आंसर बी एक दशमलव पाँच लाख। ग्रीन चैनल है ए ए डाक सेवा, B Akashvani channel, C Doordarshan channel, D telephone सेवा। आंसर ए डाक सेवा। भारत में डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत किस वर्ष हुई? ए उन्नीस सौ बावन ई, बी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, सी उन्नीस सौ बहत्तर में, डी उन्नीस सौ सत्तर में। आंसर सी उन्नीस सौ बहत्तर में। भारत को कितने डाक जोन में विभाजित किया गया है? ए दो, बी छः, सी आठ, डी दस। आंसर सी आठ। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? A Bhadrachalam, B Chidambaram, C Hampi, D इनमें से कोई नहीं। आंसर सी हम्पी। हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया था? ए अरबों ने, बी यूनानियों ने, सी रोमवासियों ने, डी चीनियों ने। आंसर ए अरबों ने। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? A Sindh, B Gujarat, C Uttar Pradesh, D Punjab. Answer A Sindh. Mahatma Gandhi ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रस्तुत की? A Dandi, B Ahmedabad, C Kheda, D Champaran. Answer D Champaran. Banking के क्षेत्र में सीबीएस में सी का पूर्ण रूप क्या है? A core, B continent, C complete, D credit. Answer A core.
Canadian dollar का पूर्ण रूप क्या है? A cash all daily, B computer all design, C computer aided design, D call all design. Answer C computer aided design. OMR का पूर्ण रूप क्या है? A on money reader, B optical mark reader, C on mark reader, D इनमें से कोई नहीं। Answer B optical mark reader. SEZ का पूर्ण रूप क्या है? A special economic zone, B small economic zone, C service economic zone, D इनमें से कोई नहीं। Answer A special economic zone. WLL का अर्थ है A without lever line, B wireless in local loop, C wireless in loop line, D within local line. Answer B wireless in local loop. जय हिंद का नारा किसने दिया? ए सुभाष चंद्र बोस ने, बी महात्मा गांधी ने, सी मोतीलाल नेहरू ने, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर ए सुभाष चंद्र बोस ने। किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? A Bhagat Singh, B Chandrashekhar Azad, C Arvind Ghosh, D Subhash Chandra Bose. Answer D Subhash Chandra Bose. Deshbandhu की उपाधि संबंधित है? A B R Ambedkar, B Bipin Chandra Pal, C Rabindranath Tagore, D Chittaranjan Das. Answer D Chittaranjan Das. Subhash Chandra Bose ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया। ए 1942 में, बी 1943 में, सी 1944 में, डी 1945 में। आंसर बी 1943 में। गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? ए सविनय अवज्ञा आंदोलन, बी असहयोग खिलाफत आंदोलन, सी रॉलेट आंदोलन, डी भारत छोड़ो आंदोलन। आंसर ए सविनय अवज्ञा आंदोलन।
महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? A Vallabh Bhai Patel, B J L Nehru, C Subhash Chandra Bose, D Chandrashekhar Azad. Answer C Subhash Chandra Bose. कायदे आजाद किसे कहा जाता है? A Mohammad Ali Jinnah, B Jawaharlal Nehru, C Bhagat Singh, D Mahatma Gandhi. Answer A Mohammad Ali Jinnah. Chauri Chaura नाम प्रसिद्ध स्थल कहाँ है? A Gorakhpur, B Agra, C Allahabad, D Lucknow. Answer A Gorakhpur. किसने कहा मध्य रात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? A Jawaharlal Nehru, B Mahatma Gandhi, C Bhagat Singh, D Rajendra Prasad. Answer A Jawaharlal Nehru. Who lives if India dies किसकी उक्ति है? A Jawaharlal Nehru, B Mahatma Gandhi, C Bhagat Singh, D इनमें से कोई नहीं। Answer A Jawaharlal Nehru. Punjabi भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? A Devanagari, B Sindhi, C Gurmukhi, D इनमें से कोई नहीं। Answer C Gurmukhi. किस लिपि को सभी लिपियों का जन्मदाता कहा जाता है? A Kharoshthi, B Brahmi, C Modi, D Nagari. Answer B Brahmi. किस काल की लिपि को चित्राकार लिपि कहा जाता है? ए सिंधु काल, बी वैदिक काल, सी गुप्त काल, डी मौर्य काल। आंसर ए सिंधु काल। जैन सूत्र में कितनी लिपियों का उल्लेख है? ए आठ, बी बारह, सी अठारह, डी इक्कीस। आंसर सी अठारह।
Answer बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तार में कितनी लिपियों का उल्लेख है? ए उन्नीस, बी सत्ताईस, सी चौसठ, डी नवासी। आंसर डी नवासी। अशोक के शिलालेखों की क्या लिपि है? A Devanagari, B Gurmukhi, C Kharosthi, D Brahmi. Answer D Brahmi. Bharat की तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? A Telugu, B Bangla, C Marathi, D Tamil. Answer A Telugu. Chola शासकों की भाषा क्या थी? A Tamil, B Sanskrit, C Kannada, D Telugu. Answer A Tamil. Hindi भाषा भारतीयों का प्रतिशत लगभग कितना है? ए पचास परसेंट, बी चालीस परसेंट, सी पैंतालीस परसेंट, डी पचपन परसेंट। आंसर बी चालीस परसेंट। भारतीय भाषाओं में हिंदी के बाद विश्व की कौन सी भाषा अधिकतम बोली जाती है? A Malayalam, B Tamil, C Telugu, D Bangla. Answer D Bangla. Goa की स्वीकृत राजभाषा है? A Konkani, B Gujarati, C Marathi, D पुर्तगाली। Answer A Konkani. कौन सी भाषा देवभाषा है? ए हिंदी, बी खड़ी भाषा, C Sanskrit, D Pali. Answer C Sanskrit. Bharat का प्राचीन भाषा है? A Sanskrit, B Hindi, C Pali, D Prakrit. Answer A Sanskrit.
निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती हैं? A Britain, B USA, C France, D Bharat. Answer D Bharat. केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? A Mysore, B Hyderabad, C Varanasi, D Ujjain. Answer A Mysore. राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई? ए उन्नीस सौ ई, बी उन्नीस सौ अट्ठासी ई, सी उन्नीस सौ निन्यानवे ई, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी उन्नीस सौ अट्ठासी ई। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई? ए उन्नीस सौ ई, बी उन्नीस सौ अट्ठासी ई, सी उन्नीस सौ निन्यानवे ई, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर बी उन्नीस सौ अट्ठासी ई। नवोदय विद्यालय में दाखिला किस कक्षा में होता है? ए पहली, बी सातवीं, सी छठी, डी चौथी। आंसर सी छठी।